हेलो बच्चों, देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स की जो है चौथी क्लास तक का हम लोगों ने जो हाफ वेव rectifier था वहाँ तक कवर किए थे, ठीक है। हमने rectifier के बारे में बताया था, rectifier क्या होता है उसके बारे में बताया, हाफ और फुल वेव rectifier, ठीक है। मैं आपका हाफ वेव rectifier हो चुका है, जिसको ठीक है वो वीडियो देखना है तो प्लेलिस्ट में जाएगा, क्लास फोर करके, क्लास नंबर फोर आपका है इलेक्ट्रॉनिक्स का चौथी क्लास, उसमें वो समझ लेगा। देखिए अब हाफ वेव rectifier जब हम पढ़ रहे थे वहाँ पे देखिए उसका आउटपुट जो वेव आया था वो ये वेव आया था, आउटपुट जो बना था बना था वो ये वेव था, ठीक है। देखिए इसी वेव के लिए हमें average R D C value of output voltage, ठीक है, and load current for a half wave rectifier, यानी कि हमें अब अगला टॉपिक जो है हमें एवरेज वैल्यू कैलकुलेट करना है जो हाफ वेव rectifier हमारा था उसके आउटपुट का। तो देखिए कुछ इसमें क्या करेंगे, हम हाफ वेव rectifier का जो आउटपुट आएगा उसे बनाएँगे, उसका वेव बनाएँगे और इसके लिए हम एवरेज जो है कैलकुलेट करेंगे कि एवरेज वोल्टेज का टर्म लेंगे या करंट का टर्म, तो एवरेज वैल्यू हमारी क्या आएगी इसको देखेंगे। तो देखिएगा इस पेज पे हम समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए अगर मान लीजिए आपका आउटपुट जो आया है वो यू आया था, यू, ठीक है, तो हमने क्या किया था, जीरो से यहाँ पाई होता है, ये टू पाई से ऐसे सीक्वेंस में चलता है, थ्री पाई और ठीक है ओमेगा टी जो आपका कोणीय वेग, ठीक है, वेग होता है उसके ड्यूरेशन में चलता है। और ये मान लीजिए वी वी एम पोजीशन, अगर यहाँ वोल्टेज है, ये वोल्टेज है तो ये वी मैक्स पोजीशन होता है। और हमें पता है अगर हम लोग, चूँकि ये आउटपुट है, ये क्या है आपका, ये जो आउटपुट मिल रहा है ये आउटपुट के लिए है, हाफ वेव rectifier का क्या है ये आउटपुट, आउटपुट का हमें निकालना है। लेकिन हम जानते हैं इनपुट पे जो दिया गया वोल्टेज वो वी इक्वल टू, चूँकि इनपुट पे जो वोल्टेज वी दिए हैं वो आपका होता है V M sine omega T होता है। ये वैल्यू इनपुट भी दी गई है, इसी का आउटपुट हमें ठीक है मिला है और इसी का एवरेज निकालना है। तो हम क्या करते हैं, एवरेज निकालने के लिए वी एवरेज लिखते हैं, वी एवरेज और इक्वल करते हैं, ठीक है। देखिए इसके लिए केस क्या है, एवरेज निकालने के लिए एवरेज हमें पता है औसत जो होता है इस एक पार्टिकुलर ठीक है ड्यूरेशन का निकाला जाता है। तो एक पूरे कंप्लीट सर्कल, देखिए इसका ये कंप्लीट सर्कल यहाँ तक कंप्लीट होगा, तो इस पूरे सर्कल के लिए, कंप्लीट सर्कल के लिए हम एवरेज वैल्यू फाइंड करते हैं। तो इसे इंटीग्रेट करते हैं जीरो से लेकर के टू पाई तक, देखिए जीरो से लेकर के टू पाई तक इंटीग्रेट करते हैं, क्योंकि इंटीग्रेशन क्या होती है, इंटीग्रेशन एक ऐसी प्रक्रिया होती है अगर एक वैल्यू पता है पूरे का इंटीग्रेट कर देंगे तो कंप्लीट वैल्यू को बता देता है। तो हम कंप्लीट निकालने के लिए हम जीरो से टू पाई तक का इंटीग्रेशन करते हैं। अच्छा, किस वैल्यू का इंटीग्रेट करेंगे, जो इनपुट दिए हैं, इनपुट क्या दिए हैं आप, वी दिए हैं, वोल्टेज दिए हैं, वी अपॉन कहाँ तक करेंगे, टू पाई तक, तो यहाँ टू पाई से डिवाइड कर देंगे इंटू डी ओमेगा टी कर देंगे। और हमें पता है वी की वैल्यू दिया है, वी की वैल्यू क्या होता है, V M sine omega T होता है, तो यहाँ हम रख लेंगे इसकी वैल्यू की इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से टू पाई तक ही रखा जाएगा। और वी की वैल्यू हमें पता है कि वी एम होता है साइन ओमेगा टी और अपॉन में टू पाई है तो टू पाई ही लिखा जाएगा इंटू डी omega T. हमें पता है इंटीग्रेशन में क्या किया जाता है, जो डी टी के, देखिए ओमेगा टी है तो जो ओमेगा टी के टर्म वाला होगा उसी का क्या होता है, इंटीग्रेशन होता है, बाकी क्या होता है, बाकी को कांस्टेंट टर्म मान लिया जाता है। तो हमारा यहाँ पे कांस्टेंट टर्म जो ज़ीरो से टू पाई ये कर लिए, और जो कांस्टेंट टर्म बन रहा है क्या बन रहा है, V M upon two pi ये कांस्टेंट टर्म है, और यहाँ ब्रैकेट में बचा आपका साइन ओमेगा टी, इंटीग्रेशन में बचा sine omega T into D omega T. अब थोड़ा सा देखते हैं कि जीरो से पाई के लिए, टू पाई के लिए क्या क्या वैल्यू, ठीक है, फाइंड होती है। तो देखिएगा यहाँ हमें पता है कि जीरो से पाई तक का आउटपुट है और पाई से टू पाई तक का क्या है, आउटपुट जीरो है। मतलब क्या हुआ, अगर हम इसे बनाते भी हैं तो देखिए यहाँ वी एम अपॉन क्या हो गया, टू पाई, और ये जीरो से टू पाई था तो जीरो से टू पाई के लिए पहले जीरो से पाई चलते हैं, तो जीरो से पाई चलते हैं और साइन क्या करते हैं, साइन ओमेगा टी और इंटू डी ओमेगा टी, और इसी टर्म को फिर क्या है, इसी टर्म तो पहले जीरो से पाई तक पाई तक हो गया, यहाँ जीरो से पाई, फिर प्लस करके इसी चीज़ को सेम वैल्यू को देखिए V up V M upon two pi और इंटीग्रेट करेंगे, देखिए पाई से टू पाई तक इसी को तोड़ रहे हैं, इसी को दो भाग पार्ट में तोड़ रहे हैं, एक जीरो से पाई तक का, टू पाई से या पाई से टू पाई तक का, ठीक है, टू पाई और sine omega T into D omega T, ठीक है। क्योंकि यहाँ इस ये वाली वैल्यू पूरी देखिए, यहाँ पे कोई हमें आउटपुट मिल ही नहीं रहा है, मतलब ये पूरी वैल्यू क्या होगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो जीरो हो जाएगी का मतलब ये हुआ कि हमें केवल कैलकुलेशन किसका करना है, इस वाले पहले वाले पार्ट का, ये तो जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो से टू पाई, यहाँ सॉरी पाई से टू पाई, पाई से टू पाई की वैल्यू क्या है, जीरो है, आउटपुट पे कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हमें ये कैलकुलेट करना है, इसको छोड़ देना है, ठीक है। यानी कि मतलब क्या हुआ कि ये चीज़ें सेम रहेंगी और प्लस क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये टर्म क्या होगा आपका, जीरो हो जाएगा। अब आगे के बताते हैं इसका क्या होगा, देखिए देखिएगा यहाँ आपका वी एवरेज जो आया, वी एवरेज, ठीक है, ये आया वी एम अपॉन क्या हो गया, टू पाई। और अब देखिए हमें पता है कि अगर देखिए इंटीग्रेशन जो पढ़े होंगे बच्चे उनको पता होगा कि integration of sine omega T का होता है माइनस कास ओमेगा टी होता है, क्या होता है, कास ओमेगा टी होता है, ठीक है, कास ओमेगा टी होता है। साइन ओमेगा टी का डी ओमेगा टी के सापेक्ष कहेंगे तो माइनस कास ओमेगा टी होता है, और इसके पावर क्या हो जाएगा, जो लिमिट रहती है जीरो से पाई की लिमिट है तो जीरो से पाई तक की लिमिट चली जाएगी, ठीक है। अच्छा, और प्लस ये पहले अगली भी वैल्यू जीरो हो गई तो छोड़ देंगे, तो वी एवरेज आपका निकल के आया कि V M upon two pi, और हमें पता है, ठीक है, जो लिमिट होती है पहले अपर लिमिट लिखते हैं और माइनस करके लोअर लिमिट लिखा जाता है, तो माइनस लिखेंगे, फिर लिखेंगे कॉस, अपर लिमिट क्या लिखेंगे पाई, और माइनस फिर लिखेंगे तो चूंकि माइनस यहाँ भी है तो माइनस हमें प्लस हो जाएगा और कॉस जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो कॉस जीरो। अब देखिए यहाँ हो जाएगा वी एम अपॉन क्या हो गया टू पाई, और यहाँ माइनस तो है ही है, और कॉस एक सौ अस्सी अंश का मान वैल्यू आपको पता होगा क्या होता है, माइनस वन होता है, ठीक है, और प्लस कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, ठीक है, ये वैल्यू रख देंगे। अब क्या हो गया V M upon two pi into देखिए ये आपका माइनस माइनस से प्लस वन होगा और प्लस वन होगा, ठीक है। यानी कि वी एवरेज निकल के आपका आया कि वी एम अपॉन का टू पाई और मल्टीप्लाइड बाई टू, तो यहाँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा और वी एवरेज जो निकल के आया उस आपका क्या है वी एम अपॉन पाई। यानी ये एवरेज वैल्यू होती है किसकी, ये एवरेज वैल्यू है आपकी हाफ वेव rectifier की जो एवरेज वैल्यू आपकी आती है, ठीक है। अच्छा, इसकी, इसकी जो वैल्यू होता है, अब देखिए इसके ये कैलकुलेशन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि यहाँ तक है। और सोचिए अगर यही देखिए ये जो वोल्टेज का टर्म मान लिए हैं हम, जो ये सिग्नल मान रहे थे ये वोल्टेज का मान रहे थे, तो हम वी मान के पूरे वैल्यू के वी मान के कैलकुलेट किए हैं, ठीक है। अगर करंट मान लिए आप आई मान लिए तो आई मान के कैलकुलेट करें। देखिए अगर if current अगर आई मानते हैं, ठीक, करंट के लिए करंट, ठीक है, एक और, ठीक है, करंट के लिए अगर देखते हैं तो I average देखेंगे तो I average कुछ नहीं, जहाँ वी है वहाँ आई कर देंगे, I average जो होगा वो I am, ठीक है, I am upon क्या हो जाएगा पाई हो जाएगा, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग करते हैं, ठीक है। अच्छा आगे देखिए, अब एक बार हम पूरे कंप्लीट जो, अ, समझाएं आपको एवरेज वैल्यू कैलकुलेट करने, उसको हम दिखाते हैं, जिससे स्क्रीनशॉट आप लोग ले लें और अपना, ठीक है, कंप्लीट कर पाएँ नोट्स। देखिए ये स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जहाँ तक पार्ट है। अब नेक्स्ट पेज जहाँ पूरी वैल्यू कैलकुलेट होकर आई है, ये देखिए एवरेज वैल्यू ये निकला है वी एम अपॉन पाई, ठीक है। ये डी सी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं क्योंकि आउटपुट डी सी में मिलता है, तो इसी का अगर करंट के रूप में देखें तो सेम चीज़ें हैं, जहाँ वोल्टेज था वो करंट के रूप में शो किया गया है, इसे डी सी का रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और ये पाई की वैल्यू जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो इतनी वैल्यू कैलकुलेट होकर चली आती है zero point three one eight करके I am करके, ठीक है। अच्छा अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं क्या है। नेक्स्ट टॉपिक पर जैसा कि हमें पता है कि हाफ वेव rectifier हमारा कंप्लीट हुआ था, अब उसी के बाद आता है फुल वेव rectifier. तो हाफ वेव rectifier और फुल वेव rectifier में डिफरेंस क्या है ये जान लीजिए थोड़ा सा। देखिए हमें पता है कि जो आपका हाफ वेव था, ठीक है, हाफ वेव rectifier था, हाफ वेव rectifier, ठीक है, हाफ वेव rectifier जो था उसमें क्या होता था कि जब, जब हम लोग पूरा कंप्लीट एसी सिग्नल देते थे तो केवल एक ही, एक ही पल्स में हमें आउटपुट मिलती थी, यानी कि दोनों पल्स के में हमें आउटपुट नहीं मिलती थी। हाफ वेव में केवल, केवल क्या होता है कि एसी सिग्नल के केवल, केवल एक ही पल्स में हमें आउटपुट मिलती है, या पॉजिटिव या निगेटिव में, ठीक है, एक ही मिलेगी, दोनों में नहीं मिलती है, ठीक है। तो हमने देखा था पॉजिटिव में हमें आउटपुट मिल रही थी, निगेटिव में हमें आउटपुट जीरो मिला था। तो इसमें ये समस्या थी, दोनों के लिए नहीं मिलता है। लेकिन फुल वेव को, ठीक है, फुल वेव जो होता है उसमें, ठीक है, दोनों के लिए, यानी कि इस वाले, इस वाले पल्स और इस वाले, यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव दोनों से ही हमें क्या होती है, आउटपुट मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा भी गया है आप लोग, ठीक है, फुल वेव rectifier के बारे में तो बताया गया है, ठीक है, जैसा कि हमने बताया कि दोनों, दोनों जो है पल्स के लिए आपको आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि, अ, full wave rectifier is that आप जो होता है rectifier विच जो होता है utilise the बोथ जो होता है हाफ सर्कल ऑफ जो होता है एसी इनपुट वोल्टेज, यानी कि दोनों जो सर्कल होते हैं एसी इनपुट वोल्टेज का, दोनों के लिए वो आउटपुट देता है, यानी कि यूटिलाइज करता है, यानी कि आउटपुट पे मिलता है। अब देखिए जो आपका फुल वेव rectifier है वो दो टाइप्स के होते हैं, आपका सेंट्रल टेप, ठीक है, फुल वेव rectifier होता है और फुल वेव जो होता है ब्रिज rectifier होता है। तो फिर से सुन लीजिएगा, जो आपका फुल, फुल वेव rectifier है वो भी दो टाइप्स का होता है। पहले तो क्या है कि rectifier दो प्रकार के होते हैं, यानी कि दो टाइप्स के होते हैं, यानी कि हाफ वेव और फुल वेव। और उसमें जो फुल वेव है वो दो टाइप्स का होता है, एक centre tap full wave rectifier होता है, एक होता है फुल वेव rectifier, ठीक है। अब देखिए जो आपका पहला सेंटर, देखिए अब इसके लिए स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप लोग इसका, ठीक है। फुल वेव rectifier हो गया, फुल वेव rectifier के टाइप्स हो गए, और सेंटर टेप जो होता है फुल वेव rectifier, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। अब थोड़ा सा इसका जो पहला देखिए, इसमें से जो पहला है centre tap full wave rectifier, उसका देखिए ये थोड़ी सी थ्योरी है, ठीक है, उसके आगे इसका पार्ट्स यहाँ पर समझाया गया, इसके वर्किंग प्रिंसिपल को, ठीक है। तो आपका ये फुल वेव rectifier का, ठीक है, ये आपका सर्किट है, ये फुल वेव rectifier का सर्किट है। देखिए हाफ वेव में क्या था, हमारा सिंगल डायोड यूज होता था, यहाँ पे क्या है दो डायोड यूज हो रहे हैं, ठीक है। और देखिए अगर बात किया जाए, आप देखिए इसका स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लीजिएगा कंप्लीटली। यहाँ आप देखिए ये इसका थ्योरी का आपका यहाँ पे हो जाएगा, ये थ्योरी का वर्ड हो जाएगी, ठीक। और नेक्स्ट वाले पेज पे इसका जो आउटपुट हमें मिलने वाला है कुछ ऐसा। अभी इस आउटपुट को समझाया जाएगा कि फुल वेव rectifier जो है आपका जो फर्स्ट वाला है सेंटर टेप rectifier, ठीक है, फुल वेव rectifier, उसके लिए जो आउटपुट मिलेगी हमारा ये वाला मिलेगा, कैसे आएगा इसको अभी बताते हैं, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं फुल वेव का पहला वाला centre tap full wave rectifier, ठीक है। देखिए पहले तो हमको कुछ थ्योरी इससे इससे रिलेटेड लिखनी है, ठीक है, कि इसमें सेंटर टेप ट्रांसफार्मर यूज होता है, इसमें कितने डायोड होते हैं, इसमें दो डायोड होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और फुल वेव rectifier जो होता है सोन इन द फिगर, यानी कि फिगर में जो होता है फुल वेव rectifier को दिखाया गया, ये सारी चीज़ें थ्योरी के रूप में आप पहले इस फिगर के बारे में लिखिए, फिर फिगर को अच्छे से ड्रा करिए, ठीक है, फिर इसमें प्रोसेस को लिखिए, ठीक है। अब देखिए होता क्या है प्रोसेस में, क्या है इसका डायोड का, ठीक। अब देखिए इस इस फिगर को देखिएगा और यहाँ पे चीज़ों को समझने की कोशिश करिएगा। देखिए जब हम लोग इस एसी सिग्नल का, एसी सिग्नल मान लीजिए दिए, तो ये मान लीजिए प्लस टर्मिनल जा रहा है, जब मान लीजिए इसमें केवल प्लस जा रहा है, ठीक है, तो उस केस में हो क्या रहा है, हमें पता है इसमें दो डायोड लगे हैं, ठीक है, ठीक है, दो डायोड लगे हैं, थोड़ा सर्किट भी, ठीक है, बना ही देते हैं। देखिए सर्किट को कुछ इस प्रकार बनाया गया है, इसमें दो डायोड होते हैं, ऊपर नीचे दोनों जगह डायोड एक ही डायरेक्शन में, और यहाँ सेंटर टेप टेप कर दिया जाता है, बीच से ही ट्रांसफार्मर को टैपिंग कर दी जाती है, ठीक है, इसलिए सेंटर टेप जो होता है फुल वेव rectifier इसे को बोला जाता है, ठीक है। यहाँ डायोड डी वन मानते हैं, इसे डायोड डी टू मानते हैं। ये इनपुट हम एसी देते हैं, ये इनपुट है आपका, ये आपका आउटपुट है, ठीक है, ये आउटपुट इसके क्रॉस में मिलता है, ठीक है। अच्छा अब देखिए होता क्या है, मान लीजिए आप प्लस प्लस जो होता है दिए, ठीक है, कहाँ गया प्लस, मान लीजिए इस टर्मिनल पे आपने प्लस दिया, तो प्लस यहाँ दे रहे हैं तो इसके अपोजिट में यहाँ निगेटिव आएगा, क्योंकि यहाँ प्लस गया तो यहाँ निगेटिव आएगा। तो अच्छा जब प्लस आया तो हुआ क्या, ठीक है, अब वर्किंग समझा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। ये है आपका फुल वेव rectifier, जो centre tap full wave rectifier उसकी वर्किंग है। जब ये प्लस गया तो ये वाला पॉजिटिव हो गया, देखिए इसका प्लस वाला ये प्लस जुड़ा, ये क्या उसी समय निगेटिव से जुड़ा, यानी कि जब प्लस दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ वही उसी को ही ठीक है, यहाँ बताया जो गया है कि प्लस हाफ सर्कल देंगे तो क्या होगा, ठीक है, ये पूरे कंसेप्ट को आप लोग लिखिएगा, जो समझा रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग लिखा भी गया है, ठीक है। तो देखिए जब पॉजिटिव हाफ सर्कल देते हैं तो जब पॉजिटिव देते हैं तो इसके इसके क्रॉस में हमारा प्लस चला जाता है, इसके क्रॉस में माइनस। अब सोचिए प्लस चला गया, ऊपर वाला डी वन क्या होगा आपका। देखिए अगर हम बात करें इस डी वन की वैल्यू को तो यहाँ प्लस गया है और यह आउटपुट में क्या होगा, इसका माइनस होगा। और नीचे वाला जो आपका डायोड है, ठीक है, डायोड है, यहाँ निगेटिव आया है और यह इसका क्या होगा, ये प्लस होगा। तो बताइए कि प्लस, देखिए जब इस बड़े वाले सेक्शन को हम प्लस से जोड़ते हैं और छोटे वाले सेक्शन को माइनस से, तो इसका ये क्या होता है, फॉरवर्ड बायस होता है। और देखिए ये उल्टा जुड़ गया, ये बड़ा वाला माइनस से जुड़ गया और छोटा वाला क्या है, ये छोटा वाला सेक्शन जो, ठीक है, ये किससे प्लस से जुड़ गया, तो ये क्या होता है, रिवर्स बायस होता है। यानी कि जब पॉजिटिव दे रहे हैं पॉजिटिव, तो उसके केस में डी वन आपका फॉरवर्ड काम कर रहा है और डी टू क्या है, डी टू आपका रिवर्स में काम कर रहा है। तो हम पढ़ा चुके हैं कि जो फॉरवर्ड में काम करता है उसी से करंट फ्लो होती है, जो रिवर्स में काम करता है और इससे करंट फ्लो नहीं होती है। तो करंट किससे मिलेगी, यानी आउटपुट जो मिलने वाला है हमें किससे मिलेगी, डी वन से मिलेगी। आउटपुट किससे मिलेगी हमें, डी वन से। यानी कि जब पॉजिटिव पॉजिटिव हाफ सर्कल देंगे तो हमें आउटपुट किससे मिल जाएगी, हमें आउटपुट किससे मिल जाएगी, डी वन से। और इससे क्या मिल जाएगी हमें, निगेटिव पर, हमें क्या ये निगेटिव होगा तो हमें कि आउटपुट नहीं मिलेगी। यानी कि हमें प्लस के केस में डी वन से फॉरवर्ड बायस में है तो हमें आउटपुट मिल रही है, ठीक है, और हमें डी टू से क्या है, आउटपुट नहीं मिल रही है, ठीक है। अच्छा सेकेंड में क्या किया जाता है, जब हम लोग निगेटिव देते हैं तो क्या होता है, देखिए जब यहाँ निगेटिव देते हैं, यहाँ निगेटिव देंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ प्लस हो जाएगा नीचे, ठीक है, यहाँ प्लस आ जाएगा। तो ये माई देखिए ये इसे भी समझा देते हैं निगेटिव के लिए, ये यहाँ निगेटिव के लिए, निगेटिव के लिए देंगे तो क्या होगा, तो पहला ऊपर वाला डायोड मान लीजिए निगेटिव दे रहे हैं तो ये निगेटिव साइड हुआ, ये diode G one D one, ठीक है, ये निगेटिव होगा तो ये प्लस हो जाएगा, और नीचे वाला ऐसे इसी प्रकार ये ऊपर निगेटिव होगा तो नीचे प्लस आएगा और इधर माइनस हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अब फॉरवर्ड बायस में कौन होगा, ये देखिए ये बड़ा वाला सेक्शन प्लस से जुड़ा है और ये ये बड़ा वाला सेक्शन माइनस है, तो बड़ा वाला सेक्शन प्लस यानी कि ये वाला डायोड जो डी टू है आपका ये फॉरवर्ड होगा और ये अगला वाला क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। सारी चीज़ें इसी वे में लिखी गई हैं कि पॉजिटिव हाफ सर्कल देंगे तो क्या होगा, कौन सा डायोड हमारा ऑन होगा और आउटपुट मिलेगा, और फिर लिखा गया है कि निगेटिव अगर देते हैं तो कौन सा डायोड यानी कि डी वन डी टू में से कौन सा डायोड, ठीक है, फॉरवर्ड होगा और कौ, कौन से किससे आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो देखिए निगेटिव दिए तो कौन सा फॉरवर्ड बायस में हुआ, यानी कि ये डी टू फॉरवर्ड बायस में होगा, यानी कि आउटपुट इससे मिल जाएगी और ये वाला ऑन नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए यानी कंसेप्ट पूरा क्लियर है कि प्लस में क्या किया, जब प्लस हाफ सर्कल दे रहे हैं तो ये पहला वाला ऑन हो रहा है, दूसरा वाला ऑफ हो रहा है, और ठीक है सेकंड वाला में क्या क्या माइनस दे रहे हैं तो सेकंड वाला ऑन हो रहा है, ये वाला ऑफ हो जा रहा है, ठीक है। तो यानी एक टर्म यानी कि प्लस जब हम इसे एसी सिग्नल में प्लस दे रहे हैं तो भी हमें आउटपुट मिल रही है, और जब माइनस दे रहे हैं तो भी हमें आउटपुट मिल रही है, यानी कि दोनों टर्म्स में यानी कि प्लस में भी आउटपुट मिल रहा है और माइनस में भी आउटपुट हमें मिल रहा है, ठीक है। इस, इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो फुल वेव rectifier का जो ये ब्रिज क्या होता है, central tap full wave rectifier है, इसके दोनों पल्स में यानी कि दोनों हाफ सर्कल में हमें आउटपुट मिल जाती है, ठीक है।
अच्छा इसके आउटपुट को समझाते हैं कैसे आउटपुट इसका वर्क करता है, यानी कि इसके जो पीछे वाला सेक्शन है, ठीक है, इस वाले सेक्शन को समझाते हैं कि ये हमारा आउटपुट कैसे वर्क करता है या कैसे इसका, ठीक है, इसका फिनोमेना कैसे हम बनाएँगे। तो देखिए, हमें पता है कि जब हम एसी से, अगर मान लीजिए हम एसी, हम इसे इनपुट एसी दे रहे हैं तो इनपुट में एसी देंगे तो ऐसे वेव करेगा, ठीक, ऐसे वेव करेगा। देखिए तो हमें पता है फर्स्ट टाइम में, फर्स्ट टाइम जब पहले में क्या कहेंगे, अगर प्लस देंगे, ठीक है, पॉजिटिव देंगे तो पहले जब प्लस दिए थे, ठीक है, देखिए कि यहाँ जब प्लस दिए थे आप, ये तो हमारा इनपुट हो गया, इनपुट यह वेव जो दे रहे हैं हम, इनपुट वेव का मतलब हो गया ये वाला वेव जो इनपुट पे हम दे रहे हैं, ठीक है, इनपुट पे जो दे रहे हैं, ठीक है। अच्छा अब क्या है कि हमें पता है इनपुट कैसे है, ज़ीरो से पाई दिया है, टू पाई और थ्री पाई और फोर पाई, इस प्रकार से दिया जाए, यहाँ फाइव पाई भी कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा अब देखिए, अगर हम कह दिए हैं कि हम प्लस जब दे रहे हैं तो प्लस दे रहे हैं तो यानी कि जब प्लस के केस में क्या था, हमारा डी वन, हमारा ये डी वन था ना, ये पहला वाला डी वन, ये क्या था, फॉरवर्ड बायस में था, यानी कि इससे हमें आउटपुट मिल रही थी प्लस के लिए। तो देखिए ये प्लस के लिए क्या है, एक ये प्लस के लिए, ये प्लस के लिए क्या है, देखिए ये प्लस है, ये आपका ये प्लस है, ठीक है, ये प्लस है, यानी कि पहला केस ये हुआ कि डी वन जब फॉरवर्ड बायस में था, यानी जैसे हम बताए हैं कि यहाँ पे, ठीक है, ये बता दिया गया कि प्लस दिए हैं तो डी वन क्या था, फॉरवर्ड बायस में था, यानी आउटपुट पे हमें डी वन से ही वैल्यू, यानी देखिए प्लस के लिए, प्लस के लिए प्लस, यानी कि प्लस ये वाला टर्म था, यानी इसमें हमें आउटपुट मिलेगी पहले केस में जब प्लस पॉजिटिव के लिए, ठीक है, यहाँ पॉजिटिव के लिए है, और डी वन क्या होगा, यहाँ कैपिटल लिखेंगे डी वन फॉरवर्ड अगर रहेगा तो फॉरवर्ड होगा, ठीक है, फॉरवर्ड बायस, अगर फॉरवर्ड बायस में हो तो यहाँ डी वन से हमें मिलेगी आउटपुट, और ये ऐसे देखिए हमें डी टू से कुछ नहीं मिलेगा उस समय, और अगला टर्म यहाँ प्लस में फिर हमें मिल जाएगी, यानी कि डी वन से ही मिल जाएगा, और यहाँ ऑफ रहेगा, फिर अगला टर्म यहाँ से डी वन से हमें आउटपुट मिल जाएगी, ठीक है। और अगला टर्म जब आएँगे तो देखिए ये वाला टर्म सेकंड में जब डी टू हमारा क्या होगा, फॉरवर्ड होगा, ठीक है, फॉरवर्ड बायस में होगा, फॉरवर्ड बायस में होगा, तो डी टू फॉरवर्ड होगा तो हमें यहाँ से डी टू से हमें आउटपुट मिल जाएगी, ये डी टू रहा, और इसी प्रकार देखिए इसे आगे से बढ़ाते हुए चले आएँगे ऐसे, तो डी टू यानी कि ये वाला डी टू हमारा फॉरवर्ड बायस में है, ठीक है। अच्छा कंप्लीट जो बना के आएगा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर कंप्लीट बनाना चाहें यहाँ पे कंप्लीट ऐसे, तो देखिए फर्स्ट फर्स्ट अटेम्प्ट में यानी कि आउटपुट जो हमें मिलेगा वो, तो हमें ये इस, इस रो में क्या है, डी वन है, इस वाले में क्या है हमारा, ऐसे करेंगे तो डी टू है, इस वाले में अगेन क्या है, डी वन है, और इसमें क्या है, डी टू है, अगेन में क्या है, डी वन है। तो देखिए यानी कि हमें क्या पड़ा, जहां हम सिग्नल ये दे रहे थे, देखिए यहाँ जो साइन वेव में दिया जा रहा था, अब क्या है इस वाले ठीक एक्सिस के केवल अपर डायरेक्शन में है, तो हमने बता रखा है कि एक्सिस के अपर डायरेक्शन या लोअर डायरेक्शन में अगर कोई वेव होता है तो उसे हम डीसी कैलकुलेट करते हैं। तो इस प्रकार हमारा क्या हुआ, इनपुट दिए थे साइन वेव का और प्लस माइनस के लिए दोनों पे हमें आउटपुट मिला, तो आउटपुट हमारा क्या कंप्लीट जो होता है डीसी आउटपुट मिल जाता है, ठीक है। इस प्रकार से हमारा फुल वेव जो सेंट्रल टेप जो था ट्रांसफार्मर वाला फुल वेव rectifier समाप्त होता है। अब देखते हैं हम लोग कि फुल वेव ब्रिज rectifier, ठीक है, फुल वेव ब्रिज rectifier कैसे वर्क करता है, ठीक है, और इसका कंसेप्ट क्या है। सेम यही से या ऐसे जो है आपका फुल वेव rectifier था, ठीक है, थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया जाता है, यानी कि जो इसकी आउटपुट मिलती है ये वाली आउटपुट थोड़े और अच्छी डीसी डीसी देती है, तो इसलिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। देखिए अब चीज़ों को जैसे लिखा गया है कि पहले कितने डायोड हैं, जैसे हमने फुल, जैसे हमने इससे पहले जब पढ़ा कि जो सेंटर टैप जो होता है फुल वेव rectifier, तो इसमें दो डायोड यूज हो रहे थे। अब ब्रिज जैसे नाम से ही है फुल वेव ब्रिज rectifier, तो ब्रिज का मतलब जैसे आप व्हीट स्टोन ब्रिज वगैरह पढ़े तो देखिए वैसे ही सेम बना हुआ है, ठीक है, जैसे रेजिस्टेंस कैलकुलेट करते थे, ठीक है, व्हीट स्टोन सेतु वाला ब्रिज, ठीक है। तो इसमें कितने डायोड यूज किए हैं क्या है, तो चार डायोड, ठीक है। पहले इसके बारे में लिखिए कितना, ठीक है, इन दिस फिगर जो होता है आर्ट का हाउ मच होता है, ठीक है, डायोड विल यूज, ठीक है, कितने यूज किए गए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पहले थ्योरी के थ्योरेटिकल आप लोग देख लीजिए, ठीक है, कि क्या क्या लिख सकते हैं। इनपुट में देखिए यहाँ जैसे आप लोग पीछे पढ़े हैं कि वहाँ सेंटर टेप ट्रांसफार्मर था, इसमें सेंटर टेप ट्रांसफार्मर की जरूरत नहीं है, चीज़ें वही सेम लिखी भी गई हैं, ठीक है। आप लोग थ्योरी को देखिए, स्क्रीनशॉट इसके लिए लीजिएगा, फुल वेव rectifier का है, स्क्रीनशॉट लीजिए, चीज़ें वही लिखी गई हैं जो आपको हम समझाएंगे, ठीक है। अब इसमें भी वही बताया जाएगा कि पॉजिटिव सर्कल के लिए कौन सा डायोड आपका फॉरवर्ड होगा, कौन सा रिवर्स होगा, ये सारी चीज़ें बताई जाएंगी, ठीक है। ये देखिए आपका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, कंप्लीट अभी इसे से कंप्लीट समझाते भी हैं। देखिए इसका जो आपका फिगर है आउटपुट, ये आपका इसका कंप्लीट जैसे आपका centre tap full wave rectifier का था, सेम वैसे ब्रिज rectifier के लिए आउटपुट हमें यानी इनपुट पे साइन वेव देंगे तो आउटपुट हमें इस प्रकार में, अब इसे समझाते हैं कि कैसे आता है, क्यों आता है, ठीक है। देखिएगा, देखिए आपका बात किया जाए फुल वेव rectifier, तो थोड़ी थ्योरी इसके बारे में देखिए, फिगर के जो लिखी गई थ्योरी आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जी चीज़ें जैसे बताएं एग्जैक्ट वैसे लिखनी है, ठीक है। अच्छा वर्क कैसे करेगा, मान लीजिए अभी आपका इसमें देखिए इसका जो कनेक्शन की बात की जाए तो अगर देखिए फुल वेव rectifier की, फुल वेव ब्रिज rectifier कुछ आपका यूँ है, ठीक है। देखिए इसमें दो डायोड को एक डायरेक्शन में यानी इधर और इधर से एक डायोड, ठीक है, ये दोनों का डायरेक्शन सेम रखा जाता है, जैसे आपको सेम दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे। और इसी प्रकार इसके अपोजिट ये वाला, ये वाला डायोड देखिए यहाँ से ऐसे, और इसका सेम इसके अपोजिट में अगर करना चाहें तो ऐसे कुछ फिगर, फिगर में कैलकुलेशन में थोड़ा सा दिक्कत है, देख लीजिएगा। देखिए अगर बात किया जाए फिगर मैनेज नहीं हो रहा है, ठीक है, ठीक है। देखिए यानी कि यहाँ डी वन और डी टू हो गया, ये डी थ्री और डी फोर, और यहाँ से ये इसका अटैचमेंट यहाँ कर देते हैं, ठीक है। थोड़े से यहाँ फिगर अगर नहीं कन्फर्म होगा तो ये वाला फिगर आप लोग देखिएगा, ठीक है। इस फिगर में, ठीक है, चीज़ें आसपास दिखाई दे रही हैं। देखिए, अच्छा, अगर इस, इस इसकी बात की जाए फुल वेव rectifier का, देखिए पहले तो इसका कनेक्शन के बारे में जैसे बोले हैं लिखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए करना क्या है, आप देखिए इसका डायरेक्शन, इसका देखिए D D two D four एक साइड में है, ये दोनों क्या है एक डायरेक्शन में है, एक डायरेक्शन में। देखिए यहाँ नहीं समझ में आया तो यहाँ समझ लीजिएगा, दोनों का डायरेक्शन सेम एक, एक, एक पोजीशन में इस साइड में, और डी वन डी थ्री जो है एक साइड में है, यानी कि इस पोजीशन में डी वन और डी थ्री है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है, समझ लीजिएगा, ठीक है, ये है, ठीक। अच्छा, अब होगा क्या, देखिए एक समय में, एक समय में अगर हम लोग पॉजिटिव देते हैं तो, अगर प्लस, प्लस सर्कल देते हैं तो, ठीक है, पॉजिटिव देते हैं, यानी कि अगर हम जो इनपुट दे रहे हैं ये वाला, तो अगर प्लस जाएगा तो क्या होगा, प्लस जाएगा तो क्या होगा, देखिए प्लस जाएगा तो यानी कि मतलब ये होगा यहाँ पे प्लस आपका पहुंचेगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, प्लस पहुंचेगा। यहाँ प्लस पहुंचने का मतलब ये डायोड जो देखिए, ये डायोड जो आपका यूँ बन रखा है, ये ऐसे, ठीक, ऐसे इधर की तरफ, यानी कि इधर की तरफ जो डायोड बन रखा है, इसके एक साइड वाला डायोड, और इसी के अपोजिट ये था, इसके, ठीक है, अपोजिट में ये था डायोड, ठीक है। तो देखिए, और इसके अपोजिट में ये वाला डायोड था, ठीक है। तो देखिए ये जो डायोड है, ठीक है, प्लस आएगा इस टर्मिनल पर, तो देखिए इसका बड़ा वाला सेक्शन इस प्लस से ऐड होगा, और यानी कि इसके अपोजिट में माइनस आ जाएगा, और ये इसका देखा, इसका ये छोटा वाला माइनस प्लस से ऐड हो जाएगा, ठीक है, और इसका ये अपोजिट निगेटिव हो जाएगा। यानी देखिए ये प्लस से ऐड होगा, ये माइनस से, यानी कि ये आपका फॉरवर्ड बायस हो गया, यानी कि फॉरवर्ड यानी कि डी टू फॉरवर्ड हो गया, और डी, डी टू के सामने डी फोर होता है, डी फोर तो सेम इसी डायरेक्शन में है, तो ये डी फोर भी क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड हो जाएगा। उसी प्रकार ये जब देखिए ये वाला माइ छोटा वाला प्लस से ऐड है, ये ठीक है, इसका बड़ा सेक्शन माइनस से ऐड है, तो ये आपका रिवर्स उसी समय रिवर्स होगा, ये रिवर्स होगा तो ये सामने वाला जो डायोड है ये भी रिवर्स हो जाएगा। यानी कहने का मतलब हुआ कि जब हम प्लस टर्मिनल, जब एसी सप्लाई का जब प्लस देंगे टर्मिनल पे, तो क्या होगा, ये डी टू और डी फोर ये दोनों, चूंकि यहाँ प्लस आएगा तो ये प्लस आएगा तो ये माइनस, सेम इसी डायरेक्शन है तो प्लस माइनस यहाँ भी हो जाएगा, तो दोनों ये एज ए पीएन जंक्शन को जैसे सप्लाई करके दिखाते थे प्लस और माइनस है, तो ये दोनों क्या फॉरवर्ड में हो जाएंगे, और उसी समय ये दोनों क्या होंगे, रिवर्स होंगे। सेम चीज़ें लिखी भी गई हैं कि ठीक है, जब हम, ठीक है, जब हम पॉजिटिव जो होता है सर्कल अप्लाई करते हैं तो ये डी वन और डी टू, डी टू और डी फोर फॉरवर्ड में होते हैं, और उसी समय D one D three reverse bias में होते हैं, ठीक है। सेम चीज़ें ऐसे लिखे गए हैं, ठीक है। थोड़ा पढ़ के भी आप लोग को दिखा देते हैं। देखिए लिखा है कि ड्यूरिंग पॉजिटिव जो होता है हाफ सर्कल, यानी कि जब पॉजिटिव हाफ सर्कल दिया जाता है दी, ठीक है, polarity of the voltage across the जो होता है, ठीक है, secondary is as shown in the figure, जैसे सेकेंडरी आपकी दिखाई गई है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू दी जो होता है, ठीक है, polarity of voltage for positive half circle, यानी कि पॉजिटिव अगर देते हैं तो क्या होता है, ठीक है। The diode D two and D four, देखिए पॉजिटिव दिए हैं तो D two and D four, ठीक है, लिखा है are forward bias and the diode जो होता है डी, ठीक है, D two and D four are conduct, यानी कि जब देखिए अगर डी टू डी फोर अगर फॉरवर्ड बायस में होंगे यही कंडक्ट करेगा, यानी कि यही क्या होगा आउटपुट पे हमें सप्लाई देगा, और उसी समय, ठीक है, उसी समय क्या होगा डी वन डी थ्री क्या होगा कंडक्ट नहीं करेगा। सेम चीज़ें हैं जैसे हम बताए हैं। अच्छा निगेटिव हाफ सर्कल दें, ये पॉजिटिव के लिए हुआ, अगर हम निगेटिव हाफ सर्कल देंगे तो क्या होगा, निगेटिव देंगे तो निगेटिव देंगे तो जो अभी फॉरवर्ड बायस में था वो क्या होगा रिवर्स में हो जाएगा, और बचे हुए, ठीक है, बचे हुए जो रिमेनिंग जो बचे हुए थे आपके डायोड वो क्या होंगे फॉरवर्ड बायस में होंगे। यानी कि अब क्या होगा जब निगेटिव देंगे तो डी वन डी थ्री क्या होंगे, डी वन डी थ्री ये क्या होंगे फॉरवर्ड बायस में हो जाएंगे, और ये बचे हुए चीज़ क्या होंगे रिवर्स बायस में, यानी कि आउटपुट किससे हमें मिलेगी, आउटपुट डी वन और डी थ्री से मिल जाएगी, ठीक है। अच्छा अब इस चीज़ का, इस चीज़ को, ठीक है, देखिए सेकंड के लिए क्या क्या बताया है, देखिए तो यानी कि ये हो गया कि हम लोग जब निगेटिव देते हैं तो क्या होगा डी वन और डी थ्री फॉरवर्ड हो जाना, ये क्या है रिवर्स में आ जा रहा है, यानी कि हमें आउटपुट किससे मिलेगा डी वन और डी थ्री से हमें आउटपुट मिल जाएगी। ये सारी चीज़ें सेम लिखी गई हैं। देखिए इस, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, और इसके नेक्स्ट पेज पे इसकी थोड़ी, थोड़ी सी निगेटिव जो होता है सर्कल के लिए थ्योरी है उसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, और ये वाला पेज कंप्लीट बताते हैं ये वाला चीज़ आप लोग कैसे बनाएंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट हो गया होगा। देखिए हमें पता है, एक मिनट, देखिए अगर हम साइन वेव क्या देते हैं, साइन वेव ये वाला ब्रिज rectifier को देते हैं तो ठीक है, ब्रिज rectifier को तो ये इनपुट हो जाएगा, ठीक है। आप लोग देखिएगा अच्छे से बनाया भी गया उसमें, उसको आप लोग बनाइएगा। ये देखिए, देखिए ये इनपुट देते हैं तो हमें पता है पहले डायरेक्शन जब पॉजिटिव दे रहे हैं तो पॉजिटिव के लिए कौन सा डायोड ऑन है, पॉजिटिव के लिए हमारा डायोड डी टू और डी फोर वर्क कर रहा है, यानी इसी से आउटपुट मिल रही है। तो पॉजिटिव के लिए दर्शाएंगे का क्या डी टू और डी फोर, हमें माइनस पे कुछ नहीं मिला है उस समय, उस समय हमें अगर अगले वाले से दोनों जो डायोड है उससे कुछ नहीं मिला है, ठीक है। और नेक्स्ट वाला फिर बताएंगे, देखिए ये तो हो गया, ये जो बचा है वो ठीक है, ये यानी जब निगेटिव दे रहे हैं तो निगेटिव के लिए कौन कौन से, ये पॉजिटिव के लिए हो गया, ये प्लस के लिए, ये कैसे माइनस के लिए, तो माइनस के लिए कौन कौन ऑन है, तो माइनस के लिए ये वाला, देखिए माइनस के लिए हमें कौन सा ऑन है, डी वन और डी थ्री, अगला भी माइनस के लिए डी वन और डी थ्री, तो हमें कंप्लीट आउटपुट जो मिलेगा, आउटपुट मिलेगा। आप देखिए दोनों आउटपुट के लिए हमें कंप्लीट मिल जाएंगे, यानी इस वाले सेशन के लिए ये वाला मिल गया, अगले वाले के लिए ये, नेक्स्ट पे ये, और अगले वाले की ये, यानी कि ये हो गया आपका D two D four D one D three, again D two D four और डी वन डी थ्री। तो यहाँ तक देखिए यानी कि हमने कवर कर लिया इसमें, इसमें आप लोगों का क्या क्या कवर किया गया है, इसमें आप लोगों को full wave half wave rectifier था, ठीक है, उसका एवरेज वैल्यू कैलकुलेट करना कवर किया, ठीक है, उसके बाद फुल वेव rectifier के दोनों टाइप्स कवर कर लिए गए हैं, ठीक है। आगे के टॉपिक्स अगले वीडियो में आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। बाकी आप लोग वीडियो को जो होता है सब्सक्राइब, ठीक है, और शेयर करना ना भूलें। सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सब चैनल के सब्सक्राइबर वगैरह बढ़ें और हम लोग मोटिवेट होकर।